पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक सरकारें आई, बेनजीर भुट्टो, नवाज़ शरीफ आए, लेकिन फिर बाद में मिलिट्री का शासन आ गया, ठीक है। नेपाल की अगर मैं बात करूँ 2006 तक नेपाल में एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी। 90s में क्या हुआ, नेपाल में जो माओवादी हैं, जो माओइस्ट हैं, उन्होंने अपना इंफ्लुएंस नेपाल के कई हिस्सों में फैलाना शुरू कर दिया। भाई इंडिया को लगता है कि नेपाल में जो माओवादियों का इतना बोलबाला बढ़ रहा है, उसकी वजह से इंडिया में भी कहीं ना कहीं उसका इंफ्लुएंस होगा। हेलो बच्चों, कैसे हो भाई? माइंड मैप्स की सीरीज़ कंटिन्यू करते हैं, presented only by me Rahul Agarwal. तो आज हम डिस्कस करेंगे Contemporary South Asia के बारे में, ठीक है। साउथ एशिया का जो रीजन है ना, खास करके दो बड़े देश भारत और पाकिस्तान की वजह से इस रीजन की काफी ज्यादा चर्चा होती है और हमेशा ये एक डिस्कशन का पॉइंट बना होता है कि भाई साउथ एशिया में क्या हलचल हो रही है, साउथ एशिया में क्या हो रहा है। और खास करके जब इंडिया आजाद हुआ, इंडिया से ही टूट के पाकिस्तान बना, तो दोनों मतलब एक साथ आजाद हुए। उसके बाद दोनों ही देश न्यूक्लियर पावर भी बन गए, तो दुनिया की नजर साउथ एशिया में और ज्यादा मतलब बढ़ गई कि भाई ये साउथ एशिया वाले ये दो देश कर क्या रहे हैं। ऊपर से इंडिया पाकिस्तान की राइवलरी सभी को पता है कि भाई दोनों की आपस में बनती नहीं, तो दोनों के पास न्यूक्लियर पावर है, दोनों की आपस में बनती नहीं, तो आगे जाके कहीं कुछ अनहोनी ना हो जाए, इस चीज का भी डर देश के, दुनिया के काफी देशों को है, ठीक है। तो ये Mind Map है आपका, जिसमें मैंने जो मेजर मेजर पॉइंट्स हैं इस चैप्टर के वो मेंशन कर दिए हैं, ठीक है। तो चलो डिस्कस करते हैं थोड़ा सा इस चैप्टर के बारे में कि भाई when India and Pakistan join the club of nuclear power, जब दोनों न्यूक्लियर पावर बने तो सडनली जो ये ग्रुप था ना बहुत ज्यादा फोकस में आ गया, काफी ज्यादा चर्चा इसकी होने लग गई, ठीक है। There are pending border and water sharing disputes between the states of the region, पता ही है आप सभी को। Besides there are conflicts arising out of insurgency, ethnic strife, resource sharing. अगर आप साउथ एशियन रीजन की बात करोगे ना तो आप देख लो यार, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, फिर इधर म्यांमार वगैरह, मतलब चीजें, नेपाल हो गया, चीजें उतनी स्टेबल नहीं रहती। कभी किसी की किसी से लड़ाई हो रही है, कभी वाटर शेयरिंग को लेकर, रिवर्स को लेकर कुछ खींचातानी चल रही है, बॉर्डर को लेके मतलब किसी देश का बंदा इलीगली, मतलब बांग्लादेश से कितने सारे लोग इलीगली इंडिया आ रहे हैं, असम में आ रहे हैं, वेस्ट बंगाल में आ रहे हैं, तो ये सारी घटनाएँ इधर होते रहती है। इस वजह से ये रीजन जो है ना काफी ज्यादा उथल पुथल वाला होता है, टर्ब्यूलेंट होता है, ठीक है। और साउथ एशिया के लोग इस चीज को जानते हैं कि जब तक हम सारे एक साथ कोऑपरेट करके मेल जोल के साथ नहीं रहेंगे ना, ये रीजन डेवलप नहीं हो सकता। ओके, तो साउथ एशिया क्या है, सबसे पहली चीज ये आपको पता होना चाहिए। तो इसमें आती हैं बांग्लादेश, इंडिया और पाकिस्तान, ये तीनों तो आ गए। उसके अलावा भूटान आएगा, मालदीव्स, नेपाल और श्रीलंका। तो ये मेजर कंट्रीज हैं जो साउथ एशिया का हिस्सा हैं। अगर हम इसकी बाउंड्री की बात करें तो नॉर्दर्न में हिमालयास, सबसे ऊपर में हिमालयास, ठीक है, इंडियन ओशन हो गया, फिर उसके बाद आपका अगर हम बात करते हैं, ठीक है, then Arabian Sea, Bay of Bengal in the south, west and east, ठीक है। तो साउथ में आपका इंडियन ओशन, वेस्ट में अरेबियन सी और ईस्ट में आपका बे ऑफ बंगाल। तो एक तरीके से नेचुरल इंसुलेशन प्रोवाइडेड है साउथ एशिया को। अगर आप मैप देखोगे साउथ एशिया का तो ये देखो, ये साउथ एशिया है जो मैंने कंट्रीज की बात की, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, फिर श्रीलंका, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, ये सारे मेजर कंट्रीज आ गए जो साउथ एशिया कहलाते हैं, ठीक है। नॉर्थ में है हिमालयास, साउथ में है इंडियन ओशन, वेस्ट में है अरेबियन सी, ईस्ट में है आपका बे ऑफ बंगाल। तो एक तरीके से आपको लगता है ना कि हाँ भाई एक प्रॉपर एक माहौल सा बना हुआ है, नेचुरल बाउंड्री एक बनी हुई है जिस रीजन में साउथ एशिया जो है वो आता है। ओके, तो बाउंड्रीज उतनी ज्यादा क्लियर नहीं है ईस्ट और वेस्ट में जितनी की नॉर्थ एंड साउथ में है। अफगानिस्तान और म्यांमार को हम ऑफन इसमें ऐड कर लेते हैं। चाइना जो है वो साउथ एशिया का पार्ट नहीं कहलाता, लेकिन फिर भी चाइना के बिना साउथ एशिया की चर्चा नहीं होती है। ओके, तो South Asia stands for diversity and it yet constitutes one geopolitical space, ठीक है। इतने सारे देश हैं, आज इंडिया के अंदर ही इतनी डाइवर्सिटी है अलग-अलग राज्यों में, तो इतने सारे देशों में तो डाइवर्सिटी है ही। श्रीलंका का कल्चर अलग है, ठीक है, उसके बाद भूटान का अलग है, मालदीव्स का अलग है, नेपाल का अलग है। तो डाइवर्सिटी तो बिल्कुल है, लेकिन उसके बाद भी हम इनको मिला के एक साउथ एशिया कहते हैं, है ना। So the various countries do not have the same kind of political system. अगर आप देखोगे पाकिस्तान में अलग ही माहौल चल रहा होता है, इंडिया में सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी है, श्रीलंका में अभी आपने देखा कुछ साल पहले क्या हुआ। ओके, तो हर एक देश की अपनी अपनी कहानी है। आ, कई सारे प्रॉब्लम्स और लिमिटेशंस के बाद भी इंडिया और श्रीलंका दो ऐसे देश हैं जहां पे डेमोक्रेसी आजादी के बाद एकदम जबरदस्त तरीके से सक्सेसफुली चल रही है। पाकिस्तान और बांग्लादेश में हमने देखा कभी मिलिट्री आ जाती है, कभी कुछ हो जाता है। ओके, तो कोल्ड वॉर के बाद का जो दौर था, पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक सरकारें आई, बेनजीर भुट्टो, नवाज शरीफ आए, लेकिन फिर बाद में मिलिट्री का शासन आ गया, ठीक है। नेपाल की अगर मैं बात करूं, 2006 तक नेपाल में एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी, ठीक है। तो मैं आपको मेजर मेजर जो, जो टर्म्स है ना वो यहां पे एक्सप्लेन कर दूंगा। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की यानी कि एक होता है रिपब्लिक, रिपब्लिक में जो हेड ऑफ द स्टेट होता है वो इलेक्टेड होता है। जैसे इंडिया, इंडिया का हेड ऑफ द स्टेट है प्रेसिडेंट, सो प्रेसिडेंट का प्रॉपर इलेक्शन होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है लेकिन इलेक्शन होता है। मोनार्की में इलेक्शन नहीं होता हेड ऑफ द स्टेट का, मोनार्की में राजा का बेटा राजा, उसका बेटा राजा, वैसा सिस्टम चलता है जो कि यूके में है, ठीक है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब होता है कि भाई राजा हेड तो है लेकिन सिस्टम एक कॉन्स्टिट्यूशन से चल रहा है, ठीक है। तो नेपाल की कहानी 2006 तक वैसी थी और वहां पे इस चीज का खतरा बना हुआ था कि किंग जो है ना वो कभी भी जो है पावर हथिया सकता है। 2008 में फाइनली नेपाल में मोनार्की खत्म हुई और नेपाल में डेमोक्रेसी आई, नेपाल रिपब्लिक बना। तो बांग्लादेश और नेपाल के एक्सपीरियंस से हम ये कह सकते हैं कि भाई डेमोक्रेसी जो है ना वो साउथ एशिया के रीजन्स में एक्सेप्ट की जा रही है, बिल्कुल हो रही है। Okay similar changes are taking place in the two smallest countries of the region अब मैं बात कर लूँ भूटान की तो भूटान 2008 में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बना, ठीक है। भूटान में भी किंग का शासन था। जहाँ जहाँ पे भी मोनार्की वर्ड आए ना, आपको समझ लेना है कि किंग का राज है, ठीक है। तो भूटान में कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ थी और अल्टीमेटली मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी वहाँ पे होती थी, लेकिन राजा जो है वो हेड होता था, ठीक है। मालदीव्स की मैं बात करूँ तो मालदीव्स 1968 तक एक सल्तनत था, ठीक है, जो पुराने जमानों में आप देखते हो। बेसिकली उसके बाद फिर इसको रिपब्लिक में चेंज किया गया with the presidential form of government. Class eleventh में पढ़ा है ना, एक पार्लियामेंट्री सिस्टम होता है जो इंडिया में है, एक प्रेसिडेंशियल सिस्टम होता है जो अमेरिका में है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर का रोल नहीं होता, जिसमें प्रेसिडेंट के पास सारी पावर होती है। तो मालदीव्स वैसा सिस्टम बना। जून 2005 में the president of Maldives voted unanimously to introduce a multi party system and MDP जो है वो वहाँ की पॉलिटिक्स को डोमिनेट करती है, जैसे इंडिया में कांग्रेस बीजेपी करते हैं, ठीक है। सो, एक तरीके से डेमोक्रेसी का एक्सपीरियंस मिक्स्ड रहा है साउथ एशिया के देशों में, लेकिन उसके बाद भी ये जरूर हम कह सकते हैं कि साउथ एशिया के जो लोग हैं वो डेमोक्रेसी को लेके काफी ज्यादा, मतलब उनकी एस्पिरेशन है कि हाँ यार डेमोक्रेसी रहे। ओके, रिसेंट सर्वे से भी ये पता चला है कि लोग चाहते हैं कि डेमोक्रेसी ही आए, किसी को पसंद पसंद नहीं है कि राजा का शासन हो या फिर मिलिट्री का शासन हो। ओके, तो चाहे आम आदमी हो, चाहे अमीर हो, गरीब हो, कोई भी हो, वो डेमोक्रेसी के आइडिया को पॉजिटिवली लेता है। ओके, और वो डेमोक्रेसी को ही प्रेफर करते हैं ओवर एनी अदर गवर्नमेंट। ठीक है, तो ये सारी चीजें जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ी सी यहाँ पे कहानी देख लेते हैं कि भाई पाकिस्तान में क्या हुआ। तो पाकिस्तान का जब पहला कॉन्स्टिट्यूशन रेडी हुआ तो ये थोड़े से नाम याद रख लेना, जनरल अयूब खान ने एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो टेक ओवर किया, कमान संभाली और बेसिकली खुद को ही इलेक्ट करवा लिया। ठीक है भाई, लोगों ने बोला ऐसे कैसे यार, लोगों ने डिससेटिस्फैक्शन शो किया और अल्टीमेटली उसको अपने ऑफिस से निकलना पड़ा, कुर्सी छोड़नी पड़ी और फिर पाकिस्तान में मिलिट्री टेक ओवर हो गया under general Yahya Khan. Fine, Yahya Khan के रूल के दौरान ही पाकिस्तान को बांग्लादेश वाला जो क्राइसिस है वो फेस करना पड़ा था, जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि भैया 1971 में क्या हुआ था। ठीक है, इंदिरा गांधी की सरकार थी। ओके, तो ये वही दौर था। देखो, politics in India since independence, अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया है, सारे चैप्टर्स आपके क्लियर हैं, तो आप काफी सारी चीजों को यहाँ पे रिलेट कर पाओगे। अदरवाइज आपको फिर से पूरा पढ़ना पड़ेगा कि यार 1971 में क्या हुआ था। ठीक है, तो I hope कि आपने सारा पढ़ लिया है, उस हिसाब से फिर मैं यहाँ पे उतने डिटेल में इस चीज की चर्चा नहीं करूँगा। ठीक है, तो जब 1971 में ईस्ट पाकिस्तान जो था वो बांग्लादेश बन गया, उसके बाद जुल्फिकार अली भुट्टो की सरकार आई पाकिस्तान में, जो 1971 से 77 तक चली, और इन्हीं के साथ इंदिरा गांधी ने शिमला अग्रीमेंट भी साइन किया था, अगर आपको याद होगा। फिर 77 में भुट्टो की सरकार को जनरल जिया उल हक ने हटाया। जनरल जिया उल हक के खिलाफ लोगों का प्रोटेस्ट हुआ, प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट चालू हुआ, ठीक है, और अल्टीमेटली बेनजीर भुट्टो की लीडरशिप में वापस से डेमोक्रेसी आई, ठीक है। तो फिर उसके बाद अगर हम देखें तो पाकिस्तान में डेमोक्रेसी चलती रही और मेजर दो पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में कंपटीशन हुआ, एक थी ट्रिपल पी, पीपीपी जिसे कहते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और एक थी मुस्लिम लीग एमएल, ठीक है। तो ये जो इलेक्टिव डेमोक्रेसी का फेज था ये 1999 तक चला। उसके बाद फिर वो कारगिल और फिर वो परवेज मुशर्रफ ने कमान संभाल ली नवाज शरीफ को हटा के, ठीक है। 2001 में मुशर्रफ ने अपने आप को इलेक्ट करवा लिया, प्रेसिडेंट बन गए। So Pakistan continues to be ruled by army, though the army rulers has, uh, have held some elections to give them a democratic image. तो पाकिस्तान में यही चला है, पाकिस्तान में यही चलता रहा है। अभी हालांकि मिलिट्री का शासन नहीं है, सिविलियन सरकार है, इलेक्शन के बाद चुनी हुई सरकार है। शहबाज शरीफ, शरीफ जो है वो नवाज शरीफ के रिलेटिव हैं, भाई हैं, वो चला रहे हैं सरकार। लेकिन पाकिस्तान में यही हुआ है आज तक। अगर आप देखोगे तो भैया मिलिट्री का शासन चलता था, फिर उसके बाद लोग आवाज उठाते थे, डेमोक्रेसी आ जाती थी, इलेक्शन हो जाता था, फिर कोई नया आर्मी आ-, लीडर आता था, वो उसको हटा देता था, कुछ साल तक वो राज करता था, ठीक है। तो 2008 के बाद से पाकिस्तान में डेमोक्रेसी के हिसाब से लीडर्स चुने गए हैं। तो ये तो हो गई पाकिस्तान की कहानी। देखो पाकिस्तान के केस में पता है क्या हुआ? पाकिस्तान के केस में यह हुआ कि बड़े-बड़े जो देश थे अमेरिका जैसे, जिनकी काफी ज्यादा चलती है, उन्होंने भी पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को सपोर्ट नहीं किया, क्योंकि वो खुद चाहते थे कि पाकिस्तान में मिलिट्री रहे, क्योंकि उससे उनको फायदा था कहीं ना कहीं, ठीक है। So US and other Western countries have encouraged the military rule for their own reasons, and given their fear of the threat of what they call global Islamic terrorism and the apprehension that Pakistan's nuclear arsenal might fall into the hands of these terrorist groups, the military regime has been seen as the protector of Western interests. तो कहीं ना कहीं वेस्टर्न देशों को इस चीज का डर था कि यार अगर मिलिट्री का राज हटा और लोगों द्वारा चुनी गई सरकार आई तो क्या पता टेररिस्ट ग्रुप जो है वो हावी हो जाएं, न्यूक्लियर हथियार उनके हाथ लग जाए और पूरा ये जो रीजन है इसमें तबाही हो जाए। इस चीज का भी उन्हें डर था, तो इस वजह से उन्होंने सपोर्ट नहीं किया। अब आते हैं बांग्लादेश की चर्चा। बांग्लादेश की कहानी आपको पता है कि भाई बांग्लादेश जो था पहले वो ईस्ट पाकिस्तान था, ठीक है। जब इंडिया की आजादी के बाद पाकिस्तान बना तो वेस्ट पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान। तो जो ईस्ट पाकिस्तान था ना, वही 1971 में आज हम उसे बांग्लादेश कहते हैं। ओके, तो ये पाकिस्तान का पार्ट था 47 से 71 तक। आ, बंगाल और असम जो ब्रिटिश इंडिया के पार्ट थे, उसके जो मुस्लिम एरियाज थे वो बेसिकली ईस्ट पाकिस्तान का हिस्सा बने थे। तो यहाँ के जो लोग थे ना, उनका कल्चर था बंगाली कल्चर, उधर वालों का था उर्दू कल्चर जो पाकिस्तानियों का है। अब उर्दू कल्चर को ये लोग जो है डोमिनेट करने की कोशिश करते थे, इसी वजह से तो लड़ाई हुई और इकहत्तर में ये लोग अलग हो गए। ठीक है, तो ये सारी चीजें यहाँ पर रिपीट की गई हैं। शेख मुजीबुर रहमान के बारे में भी मैंने आपको बताया था कि उन्होंने एक पॉपुलर स्ट्रगल की बेसिकली लीडरशिप ली थी और अल्टीमेटली उनको भी जेल में डाला गया था, उनके साथ भी बहुत अत्याचार किया गया। सो 1970 के इलेक्शन में अवामी लीग सारी सीटें जीती, लेकिन उसके बाद भी उसको मान्यता नहीं दी, नहीं दी गई थी। ठीक है, शेख मुजीब को अरेस्ट कर लिया गया। Under the military rule of general Yahya Khan, Pakistani army tried to suppress the mass movement. भाई जब इधर वाले विद्रोह करने लग गए कि तुम हमारी आवाज मत दबाओ, अपना कल्चर हमारे ऊपर मत थोपो, अगर हमारे यहाँ का लीडर चुनाव में जीत के आया है तो उसको मान्यता दो, विद्रोह हुआ। अब यार सीधी सीधी सी बात होती है ना, जब विद्रोह होता है तो सामने वाला दबाने के लिए और पावर का यूज करता है। पाकिस्तानियों ने भी ऐसा ही किया, जब वहाँ पे मास मूवमेंट होने लगा तो जनरल याह्या खान की सरकार थी वहाँ पे, मिलिट्री शासन था, तो वो उस, उन लोगों को और दबाने लग गई, जिस वजह से काफी सारे लोग इंडिया में माइग्रेट कर गए और इंडिया के ऊपर जो है वो प्रेशर पड़ गया। और वही सारी चर्चा हमने की थी 1971 की इलेक्शन के बाद कि इंडिया में इतना प्रेशर पड़ गया रिफ्यूजीज का, इंडिया की इकोनॉमी खस्ता हाल हो गई, गुजरात मूवमेंट, बिहार मूवमेंट, सारी चीजें हमने डिस्कस की थी कि भैया देश में बिल्कुल भी कुछ सही नहीं चल रहा था। सो भारत सरकार ने, इंदिरा गांधी ने सपोर्ट किया ईस्ट पाकिस्तान के लोगों की कि भैया हमको इंडिपेंडेंस चाहिए और हमको अपना एक सेपरेट बांग्लादेश बनाना है, हमको वेस्ट पाकिस्तान वालों से आजादी चाहिए। इंडिया ने इसका सपोर्ट किया और अल्टीमेटली इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वॉर हो गया। ठीक है, that ended in the surrender of Pakistani forces और बांग्लादेश जो है वो एक आजाद देश बना। तो ये तो हो गई बांग्लादेश के बनने की कहानी। बांग्लादेश ने जब अपना कॉन्स्टिट्यूशन तैयार किया तो उन्होंने क्लियर कट कह दिया कि हम एक सेक्युलर देश होंगे, हमारा डेमोक्रेसी और सोशलिज्म पे पूरा भरोसा होगा। ठीक है, 1975 में शेख मुजीब ने कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करवाया to shift from the parliamentary to presidential form of government. तो पहले इनका पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट बना था, शेख मुजीब ने 1975 में उसको प्रेसिडेंशियल करवा दिया क्योंकि शेख मुजीब चाहता था सारी पावर उसके पास आ जाए। ठीक है, सारी पॉलिटिकल पार्टीज को खत्म कर दिया शेख मुजीब ने और अवामी लीग जो उसकी पार्टी थी सिर्फ वही चल रही थी। ठीक है, इसके वजह से बांग्लादेश में कॉन्फ्लिक्ट होने लग गए और अल्टीमेटली वहाँ की मिलिट्री ने शेख मुजीब का भी मर्डर कर दिया, असैसिनेशन हो गया, ठीक है। So the new military ruler Ziaur Rahman, उन्होंने एक नई पार्टी बनाई जिसका नाम था बांग्लादेश नेशनल पार्टी बीएनपी, और उसने 1979 का इलेक्शन जीता, ठीक है। तो अभी तक अवामी लीग बांग्लादेश में पूरी तरीके से छत्र छाया, बेसिकली बांग्लादेश जो है वो अवामी लीग की छत्र छाया में चल रहा था, लेकिन अब एक नई पॉलिटिकल पार्टी आ गई थी बांग्लादेश नेशनल पार्टी, जिसके लीडर थे जियाउर रहमान, और वो टक्कर दे रही थी अवामी लीग को। उन्नीस सौ नवासी में वो इलेक्शन जीत भी गई। बाद में जियाउर रहमान का भी असैसिनेशन हो गया, उनकी भी हत्या हो गई। आप देख रहे हो कितना मतलब बांग्लादेश पाकिस्तान में कितना क्या क्या हुआ है, ठीक है। और फिर एक मिलिट्री टेक ओवर हुआ, lieutenant general H M Ershad leader बने। बांग्लादेश के लोग जो है वो डेमोक्रेसी की डिमांड में आवाज उठाने लग गए। अभी भी बांग्लादेश में हालाँकि वही हुआ, शेख हसीना की सरकार थी, शेख हसीना के खिलाफ प्रोटेस्ट हुआ, शेख हसीना को बांग्लादेश छोड़ के इंडिया आना पड़ा और अब वहाँ पे यूनिस, मोहम्मद यूनुस की सरकार चल रही है। तो आपने देखा ही, ठीक है। तो अल्टीमेटली जब लेफ्टिनेंट जनरल इरशाद का मिलिट्री टेक ओवर हुआ तो लोगों ने फिर आवाज उठाई, लोगों ने बोला कि भैया हम प्रोटेस्ट करेंगे, हम पाकिस्तानियों से आजाद होके मिलिट्री शासन में रहने थोड़ी आए हैं, हमको डेमोक्रेसी चाहिए। तो अल्टीमेटली इरशाद को पॉलिटिकल एक्टिविटी जो है वो अलाउ करनी पड़ी। बाद में उसको प्रेसिडेंट इलेक्ट कर लिया गया for five years. Mass public protest made Ershad step down in 1990। फिर इलेक्शंस हुए 1991 में और उसके बाद से बांग्लादेश में डेमोक्रेसी के हिसाब से चीजें चल रही हैं। उसी तरीके से अगर मैं नेपाल की बात कर लेता हूँ तो नेपाल जो है वो एक हिंदू किंगडम था, ठीक है, और कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की भी रहा है कई साल तक। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की क्या होता है अभी मैंने आपको बता दिया। तो जब ये दौर चल रहा था नेपाल में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का, तो पॉलिटिकल पार्टीज हो या फिर आम आदमी हो, वो सब चाहते थे कि भाई सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट ऐसा हो जो ट्रांसपेरेंट हो और जनता के मतलब जनता की जो भी दिक्कतें हैं उसको सुने, रिस्पॉन्ड करे। ऐसा नहीं है कि जनता की प्रॉब्लम को देख के आँख बंद कर ले, ठीक है। लेकिन जो किंग है, जो उस समय नेपाल का राजा था, वो नहीं चाहता था ऐसा, वो चाहता था सारी पावर उसके पास रहे, ठीक है। और उसने कहीं ना कहीं नेपाल में डेमोक्रेसी आने से रोक दिया। The king accepted the demand for a new democratic constitution in 1990। Okay भाई, नेपाल वाले फिर भी विद्रोह करने लग गए। तो 1990 में जब लोगों की डिमांड देखी किंग ने, तो उसने फाइनली उसको झुकना पड़ा और उसने बोला कि ठीक है, मैं रेडी हूँ, एक नया डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन नेपाल का बनाया जाएगा। But democratic governments had a short and troubled career. 90s में क्या हुआ, नेपाल में जो माओवादी हैं, जो माओइस्ट हैं, उन्होंने अपना इंफ्लुएंस नेपाल के कई हिस्सों में फैलाना शुरू कर दिया। अब माओइस्ट तो आपको पता ही है, वो इलेक्शन विलेक्शन में बिलीव नहीं करते भैया, वो सीधा उखाड़ फेंको, मारो, ये करो वो करो, ठीक है, आर्म्ड इंसर्जेंसी वगैरह वगैरह, जैसे इंडिया में नक्सलियों का आपने देखा है। तो इस वजह से माओइस्ट और आर्म्ड फोर्सेस के बीच में लड़ाइयाँ शुरू हो गई और कई साल तक नेपाल में ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट चला।
राजा के फोर्सेस के बीच में, माओवादियों के बीच में, और वो लोग जो डेमोक्रेसी चाहते थे। ठीक है, तो इस चीज को समझने की कोशिश आप करो। एक तरफ तो किंग था, किंग नहीं चाह रहा था कि पावर जाए, लेकिन फाइनली उसको मानना पड़ा डेमोक्रेसी, डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के लिए। उसी बीच में माओइस्ट आ गए। माओइस्ट जो है वो हर बेसिकली वो उन्होंने बोला कि यार ये राजा इतने साल से रूल कर रहा है, वीआईपी कल्चर में चीजों को चला रहा है, ऐश कर रहा है, हमारी तो कोई सुन नहीं रहा, इसको उखाड़ फेंको। ठीक है, तो इस वजह से किंग की जो फोर्स थी उसकी लड़ाई जो है इनके साथ शुरू हो गई। लेकिन वो लोग कहां गए जो डेमोक्रेसी की मांग कर रहे थे, वो भी तो है ना। तो ये तीन पार्टीज के बीच में ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट कई साल तक नेपाल में चला। 2002 में किंग ने पार्लियामेंट को ही अबॉलिश कर दिया, पार्लियामेंट को ही खत्म कर दिया और सरकार को डिसमिस कर दिया। तो जो थोड़ी बहुत डेमोक्रेसी नेपाल में चल रही थी वो भी खत्म हो गई। 2006 में फिर से प्रोटेस्ट हुए, फिर से प्रोटेस्ट हुए और अल्टीमेटली किंग को जो पार्लियामेंट उसने अबॉलिश किया था ना यहां पे, उसको वापस से रीस्टोर करना पड़ा। ठीक है, तो ये जो नॉन वायलेंट मूवमेंट था, it was led by seven party alliance, the Maoist and social activist. Fine. So Nepal की अगर मैं बात करूं तो नेपाल में काफी काफी सारी घटनाएं हुई। It formed a constituent assembly, जैसे कि इंडिया में बना था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए। ठीक है, some sections in Nepal thought that a nominal monarchy was necessary. भाई कुछ लोगों को ये लगने लगा कि यार नेपाल में इतने सालों से मोनार्की का सिस्टम चलता आया है तो थोड़ी बहुत मोनार्की जरूरी है ताकि जो हम हमारा जो पास्ट के साथ लिंक है ना वो बरकरार रहे। The Maoist group also agreed to suspend armed struggle. They wanted the constitution to, uh, to include the programs of social and economic restructuring. ठीक है, और जितनी भी पार्टीज थी एसपीए में वो इस प्रोग्राम के साथ अग्री नहीं कर रही थी। The Maoist and some other political groups were also deeply suspicious of the Indian government. ये लोग इंडिया की सरकार से भी हमेशा वो रहते थे कि भैया इंडिया जो बड़ा देश है वो नेपाल को दबाने की कोशिश कर रहा है वगैरह वगैरह। ठीक है, 2008 में नेपाल एक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बना, मोनार्की खत्म हुई। 2015 में नेपाल ने नया कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो क्या किया, अडॉप्ट किया। ठीक है, तो ये सारी चीजें जो है आपको यहां पे ध्यान में रखनी है कि भाई माओइस्ट आ गए एकदम से बीच में, माओइस्ट किंग और डेमोक्रेट्स के बीच में ट्रायंगुलर कॉन्फ्लिक्ट होने लग गया। ठीक है, फाइनली जो माओइस्ट थे उन्होंने बोला कि ठीक है यार, हम ये हथियार वथियार छोड़ते हैं और हम लड़ाई झगड़ा छोड़ते हैं। वो चाहते थे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा बने जिसमें आगे नेपाल की इकोनॉमी को रिस्ट्रक्चर, नेपाल की डेवलपमेंट का ध्यान रखा जाए। लेकिन सेवन पार्टी अलायंस जो नेपाल में थी उसकी सारी पार्टीज जो थी वो इस प्रोग्राम से अग्री नहीं कर रही थी। ठीक है, तो ये सारी चीजें नेपाल से रिलेटेड हुई।
अब आ जाते हैं श्रीलंका में। श्रीलंका को भी 1948 में भारत के आसपास ही आजादी मिली और तब से लेके श्रीलंका में डेमोक्रेसी रही है। श्रीलंका में जो चैलेंजेस लोगों ने फेस किए वो मिलिट्री या मोनार्की से नहीं, बल्कि एथनिक कॉन्फ्लिक्ट श्रीलंका में हुआ। श्रीलंका में क्या सीन हुआ? श्रीलंका का जो नॉर्थ एरिया है, यानी कि इंडिया का जो साउथ एरिया है, श्रीलंका का नॉर्थ है, ठीक है। तो श्रीलंका का जो नॉर्दर्न एरिया है उसमें कई सारे तमिल्स हैं, मतलब जो इंडियन रूट है जिनका, लेकिन अब वो श्रीलंका में रहते हैं, ठीक है। श्रीलंका की मेजर भाषा भाषा है सिन्हालीस, और वहां की मेजर जो कम्युनिटी है वो सिन्हाली रिलीजन की है। फाइन। सिन्हालीज ने अपना पूरा वर्चस्व श्रीलंका में उनका फैला हुआ था। अब वो नहीं चाहते थे कि तमिल्स जो है ना उनको किसी भी तरीके की कोई पावर दी जाए, तो इस वजह से काफी साल तक श्रीलंका में तमिल्स और सिन्हालीज के बीच में लड़ाई चलती रही और उसी को कहा जा रहा है एथनिक कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है। सो आजादी के बाद श्रीलंका को उस समय बेसिकली सिलोन कहा जाता था। श्रीलंका की पॉलिटिक्स जो है it was dominated by forces जो कि सिन्हाला कम्युनिटी के लोग थे, ठीक है। सिन्हाला कम्युनिटी के लोग श्रीलंका की पॉलिटिक्स को डोमिनेट कर रहे थे और वो तमिल्स को लेके बेसिकली बहुत हॉस्टाइल थे, एक तरीके से वो इन्हें अपना दुश्मन मानते थे। और ये तमिल्स वो थे जो इंडिया से श्रीलंका माइग्रेट होके श्रीलंका में ही सेटल हो गए थे, ठीक है। आजादी के बाद भी ये माइग्रेशन चलता रहा। The Sinhala nationalist thought that Sri Lanka should not give concessions to Tamil because Sri Lanka belong to Sinhala people only, ठीक है। तो ये चीज आपको यहां पे ध्यान रखनी है। ये हुआ, मतलब ये जो सिन्हाला लोग थे ये चाहते थे कि तमिल्स को कोई बेनिफिट ना मिले, क्योंकि श्रीलंका तो सिन्हाला लोगों का है, श्रीलंका तो तमिल्स का है ही नहीं। तो तमिल कंसर्न्स को नेग्लेक्ट किया जाने लगा। अब जब ऐसा होता है ना, जिस ग्रुप के कंसर्न्स को नेग्लेक्ट किया जाता है फिर उस ग्रुप से कोई ना कोई टेररिज्म पैदा हो ही जाता है। तो यही हुआ वहां पे भी। और 1983 के बाद से एक मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन एलटीटीई, लिट्टे जिसे कहा जाता है, liberation tigers of Tamil Eelam की शुरुआत हुई और वो तमिल के इंटरेस्ट के लिए लड़ने शुरू हो गए, ठीक है। और बेसिकली उन्होंने डिमांड किया कि एक तमिल ईलम बनाना है, यानी कि एक सेपरेट कंट्री चाहिए हमें तमिल्स के लिए, ठीक है। So LTTE controls the north eastern part of Sri Lanka. Sri Lanka का जो मैप अगर आप देखोगे तो ये वाला जो पार्ट है ना नॉर्थ ईस्ट वाला, वहां पे तमिल्स रहते हैं और एलटीटीई जो है वहां पे अपना सारा काम कर रही थी। तो श्रीलंका की जो प्रॉब्लम थी, अब जाहिर सी बात है यार, जब इंडिया वालों ने देखा कि यार तमिल्स के साथ श्रीलंका में अत्याचार हो रहा है, तो उन्होंने भारत सरकार के ऊपर दबाव बनाया कि यार उनके लिए कुछ करो आप, ठीक है। So there is considerable pressure also.
इंडियन सरकार ने भी कई बार श्रीलंका के साथ बातचीत करने की कोशिश की कि यार तमिल्स के साथ तुम जो कर रहे हो गलत कर रहे हो, चीजों को ठीक करो। 1987 में इंडिया पहली बार इस मामले में डायरेक्टली इन्वॉल्व हो गया और राजीव गांधी की सरकार थी। इंडिया ने श्रीलंका के साथ एक अग्रीमेंट साइन कर लिया और कई सारे मतलब एक तरीके से सेना की टुकड़ी श्रीलंका गई ताकि तमिल्स और श्रीलंका के सरकार के बीच में मैटर को स्टेबल किया जा सके। ठीक है, eventually the Indian army got into fight with LTTE. अब यहाँ पे आप समझने की कोशिश करो, एक तरफ है श्रीलंका की आर्मी, ठीक है, ये लड़ रहे हैं किससे? तमिल से। तमिल के ग्रुप को अब रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? एलटीटीई, जो कि एक आर्म्ड लड़ाई लड़ रहे हैं ये लोग, तो इनकी लड़ाई चल रही है। अब इंडिया से आर्मी आ गई यहाँ पे ताकि इनकी लड़ाई को सॉर्ट किया जा सके। ठीक है, तो माहौल ऐसा बन गया कि इंडियन आर्मी और इनकी लड़ाई शुरू हो गई, क्योंकि इन लोगों को लगने लग गया कि भाई हमारे मैटर में इंडिया क्यों घुस रहा है, इंडिया क्यों, हाँ मतलब यहाँ पे चीजों को स्टेबल करने आया है। और इसी गुस्से में राजीव गांधी की एलटीटीई वालों ने हत्या कर दी कुछ साल के बाद। ठीक है, ये सारी कहानी हुई थी। ठीक है, so the presence of Indian troops was not not much, basically not liked much by the Sri Lankans, और उन, उन्हें लगा कि यार ये तो इंडिया हमारे इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर कर रहा है। 1989 में इंडिया की जो भी फोर्स गई थी वो श्रीलंका से बिना अपना ऑब्जेक्टिव हासिल किए वापस आ गई। ठीक है, तो Sri Lankan crisis continue to be violent, लेकिन फिर भी अगर हम देखें तो कई सारे इंटरनेशनल देशों ने हेल्प की, जैसे कि नॉर्वे, आयरलैंड, आइसलैंड वगैरह। फाइनली एलटीटीई 2009 में खत्म हुआ पूरी तरीके से। In spite of the conflict Sri Lanka में डेवलपमेंट अच्छी हुई है और ह्यूमन डेवलपमेंट के भी अच्छे खासे रिकॉर्ड आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। Sri Lanka was one of the first developing countries जिसने की पॉपुलेशन ग्रोथ को कंट्रोल किया। इस रीजन का पहला देश बना जिसने कि अपनी इकोनॉमी को ओपन अप किया, लिबरलाइज किया। ठीक है, और साथ ही साथ हाईएस्ट पर कैपिटा जीडीपी है for many years civil war के बावजूद। ठीक है, तो इतनी सारी चीजों के बाद भी श्रीलंका में डेमोक्रेसी जो है वो कंटिन्यूड रही। ठीक है, तो ये हो गई मेजर मेजर जो कंट्रीज थी उनकी चर्चा। अब इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट, तो आपको पता ही है यार, सारी कहानी तो पढ़ चुके हो, कश्मीर का क्या हुआ, फर्स्ट चैप्टर में ही बता दिया था चैलेंजेस वाले में कि भाई कश्मीर के राजा ने बोला कि मुझे इंडिया नहीं जाना, मुझे पाकिस्तान नहीं जाना, लेकिन पाकिस्तान के साइड से कश्मीर में कब्जा करने की कोशिश हुई, हरि सिंह इंडिया से हेल्प लेने आया।
तो ये ये वाली स्टोरी तो आपको पता ही है। उसके बाद उसके बाद क्या हुआ, 1965 में लाल बहादुर शास्त्री जब पीएम थे, नेहरू जी की मृत्यु के बाद इंडिया पाकिस्तान वॉर हुआ, ठीक है। और उसी वॉर के खत्म होने के बाद ताशकंद अग्रीमेंट साइन करने शास्त्री गए थे, ठीक है, ताशकंद, और वहाँ पे उनकी डेथ हो गई, जो आज तक रहस्य बनी हुई है कि कैसे डेथ हो गई, ठीक है। फिर इंडिया पाकिस्तान के बीच में अगर आप देखोगे कारगिल युद्ध हुआ, और अब 2008 में ताज अटैक के बाद भी इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन अब ठीक नहीं है। तो इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट जो है वो तो इस रीजन का सबसे हॉटेस्ट पॉइंट है, टॉपिक है, ठीक है। पार्टीशन के बाद कश्मीर को लेकर लड़ाई चलती रही, ओके, और पाकिस्तान गवर्नमेंट क्लेम करने लग गई कि कश्मीर तो भाई हमारा है। Then in wars between India and Pakistan in 47 65 failed to settle the matter. 47 48 का जो वॉर था उसकी वजह से जम्मू कश्मीर जो है दो हिस्सों में बढ़ गया, एक अपना इंडियन और एक पीओके, ठीक है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। पाकिस्तानी इंडियन कश्मीर को इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर बोलते हैं, ठीक है। सो 1971 में India won a decisive war against Pakistan, जब बांग्लादेश बन गया, लेकिन कश्मीर इशू अभी भी सेटल नहीं हुआ है और वो आज तक नहीं हुआ है। ओके, इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई में एक, एक और इशू है सियाचिन ग्लेशियर के कंट्रोल को लेके। पा, पाकिस्तान का कहना है कि भाई यहाँ पे कंट्रोल हमारा होना चाहिए, ठीक है। ऊपर से दोनों देश हथियारों की लड़ाई में भी लगे हुए हैं कि भैया इंडिया ने न्यूक्लियर ले लिया तो पाकिस्तान ने बोला मुझे भी न्यूक्लियर चाहिए, ये सब भी। So the arms race between the two countries assumed a new character जब दोनों ने न्यूक्लियर वेपन्स एक्वायर किए, ठीक है। 1998 में इंडिया ने पोखरण में न्यूक्लियर एक्सप्लोजन किया था, ये हमने फोर्थ चैप्टर एक्सटर्नल रिलेशन में पढ़ा भी था। इंडिया को देखते देखते पाकिस्तान ने भी बोला तुम्हारे पास न्यूक्लियर है, हमारे पास भी होना चाहिए। और तब से इंडिया और पाकिस्तान का जो है ना, अगर आप देखोगे जो मिलिट्री रिलेशनशिप है, ओके, जिसमें कि एक डायरेक्ट वॉर की अगर हम बात करें उसमें कमी आई है। वही डेटरेंस रिलेशनशिप, दोनों को पता है दोनों के पास न्यूक्लियर है इसलिए दोनों चुप हैं। Okay, but both the government continue to be suspicious, लेकिन फिर भी दोनों को एक दूसरे पे शक है। वही यूएसए और यूएसएसआर वाली कहानी। ओके, सो इंडियन गवर्नमेंट ने पाकिस्तान को ब्लेम किया है कि भाई पाकिस्तान जो है वो कश्मीर में वायलेंस करवाता है वगैरह वगैरह। The Indian government also believes that Pakistan ने प्रो खालिस्तानी मिलिटेंट्स को भी हेल्प की थी, ओके, 85 और 95 के दौरान। एंड जो इसकी स्पाई एजेंसी है ISI, it is also alleged to be involved in various anti India campaigns. जहाँ जहाँ पे भी इंडिया के खिलाफ कैंपेन्स हो रहे होते हैं उसमें इंडिया का तो यही कहना है कि भाई पाकिस्तान इन्वॉल्व्ड है।
Okay, the government of Pakistan blames the Indian government. उनका कहना है कि भाई इंडिया जो है वो आ, कहीं ना कहीं उन्होंने पहले तो हमको तोड़ के बांग्लादेश बनवा दिया, इंडिया जो है घुस रहा होता है और कहीं ना कहीं हमारा जो बलूचिस्तान और सिंध का प्रोविंस है वहां पे ट्रबल फैलाने की कोशिश करता है। तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में रिवर वाटर की शेयरिंग को लेके भी प्रॉब्लम हुआ। अंटिल 1960 दोनों देशों के बीच में इंडस बेसिन के रिवर के यूज को लेकर लड़ाई चल रही थी, लेकिन फाइनली वर्ल्ड बैंक की हेल्प से इंडस वाटर ट्रीटी साइन हो गई, जो कि आज तक चल रही है। सरप्राइजिंग है भाई। ओके, सो अभी भी माइनर डिफरेंसेस जरूर हैं, लेकिन चलो ठीक है, ट्रीटी फिर भी काम कर रही है। The two countries are not in agreement over the demarcation line in Sir Creek. Rann of Kutch का जो एरिया है ना गुजरात में, वहां पे सर क्रीक नाम की एक लाइन है, मतलब एक एरिया है, एक जगह है समझ लो आप। तो उसको लेके भी लड़ाई चल रही है कि भाई पाकिस्तान का कहना है कि ये हिस्सा हमारा है, इंडिया का कहना है हमारा है। और ये डिस्प्यूट भले ही माइनर है, लेकिन there is an underlying worry that how the dispute is settled may have an impact on the control of sea resource. Okay, भाई ये छोटा सा एरिया है, लेकिन फिर भी दोनों देश इसलिए लगे हुए हैं इसके पीछे क्योंकि जिसके पास भी ये जाएगा उस एरिया के जो सी रिसोर्सेज हैं वो भी उस देश को मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये सारी चीजें चल रही हैं, कोई भी अपना कब्जा छोड़ना नहीं चाह रहा भाई। फाइन, अब ऐसा नहीं है कि इंडिया के पाकिस्तान के साथ ही लफड़े हैं, इंडिया और बांग्लादेश को भी गंगा और ब्रह्मपुत्र रिवर के इशू में, शेयरिंग के इशू में लड़ाइयां इंडिया और बांग्लादेश की भी देखने को मिली। The Indian government has been unhappy with Bangladesh denial. कई इतने सारे इलीगल बांग्लादेशी इंडिया आते हैं, लेकिन बांग्लादेश की सरकार कभी भी हाँ नहीं बोलती कि हाँ भाई, एडमिट ही नहीं करती। ओके, और कई बार ऐसा भी हुआ है कि एंटी इंडियन टेररिस्ट फोर्सेस को भी बांग्लादेश की तरफ से सपोर्ट मिला है। ओके, बांग्लादेश इंडियन फोर्सेस को अपनी टेरिटरी से मूव करने नहीं देता। फाइन, तो ये सारी चीजें हो रही होती हैं। बांग्लादेश कई बार नेचुरल गैस एक्सपोर्ट करने नहीं देता to India. So Bangladeshi governments have felt कि भाई इंडिया जो है वो एक रीजनल बुली की तरह, बड़ा देश है तो एक बुली की तरह बिहेव करता है और हर चीज में जो है चाहता है कि उसकी चले। इंडिया जो है उनके चिटगांव हिल ट्रैक्ट्स में रिबिलियन फैला रहा है, इंडिया उनके नेचुरल गैस एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश कर रहा है, ट्रेड्स में अनफेयर है। ओके, और साथ ही साथ कई सालों तक दोनों देशों के बीच में जो बाउंड्री डिस्प्यूट था वो भी रिजॉल्व नहीं हुआ था। लेकिन फिर भी दोनों देश कई सारे इश्यूज में कोऑपरेट करते हैं और अभी करंट में तो काफी अच्छा रिलेशन चल रहा है। ओके, इकोनॉमिक रिलेशन भी बढ़ गए हैं और जो इंडिया की look east act east policy है उसका भी हिस्सा है बांग्लादेश।
डिजास्टर मैनेजमेंट एनवायरमेंटल इश्यूज में भी कोऑपरेशन चल रहा है। 2015 में इनक्लेव्स एक्सचेंज हुए, ठीक है, और अल्टीमेटली ठीक मामला चल रहा है। देन नेपाल और इंडिया की भी रिलेशनशिप ठीक ठाक ही चली भाई कई सालों तक, क्योंकि नेपाल भी एक हिंदू किंगडम था। दोनों देशों के बीच में आज तक चल रहा है कि भाई वीजा की जरूरत नहीं होती है, आप देख सकते हो कितना स्मूथ है। लेकिन उसके बाद भी दोनों देशों के बीच में ट्रेड रिलेटेड डिस्प्यूट जो है वो होते रहे। इंडियन गवर्नमेंट ने कई बार नेपाल के चाइना जैसे देशों के साथ बढ़ती दोस्ती का वो किया है, मतलब उसके खिलाफ आवाज उठाई है। आ, साथ ही साथ एंटी इंडियन एलिमेंट्स के खिलाफ नेपाल एक्शन नहीं लेता, इंडिया उस पर भी बोलता रहता है। Indian security security agencies sees the Maoist movement in Nepal as a security threat. भाई इंडिया को लगता है कि नेपाल में जो माओवादियों का इतना बोलबाला बढ़ रहा है उसकी वजह से इंडिया में भी कहीं ना कहीं उसका इन्फ्लुएंस होगा। फाइन, क्योंकि इंडिया में भी उन एरियाज में जो नेपाल के आसपास हैं वहां पे नक्सलाइट्स की मूवमेंट जो है वो बढ़ी है। So many leaders and citizens in Nepal think कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो नेपाल के इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर करता है भाई। ओके, और साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि भाई इंडिया ने रिवर वाटर्स, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी और कई सारी चीजों में अपना थप्पा मारा हुआ, अपना डिजाइन मारा हुआ है। और नेपाल को, क्योंकि नेपाल तो लैंड लॉक्ड है, नेपाल के चारों तरफ लैंड है, सी नहीं है, तो नेपाल के कई लीडर्स का यह कहना है कि इंडिया जो है नेपाल को सी का एक्सेस देने से रोकता है। फाइन, लेकिन फिर भी चीजें काफी पीसफुल चली हैं डिफरेंसेस के बाद भी। अगर आप देखोगे natural resources, scientific cooperation, electricity generation वगैरह वगैरह में सही चल रहा है। So there is also a hope कि नेपाल में अब डेमोक्रेसी प्रॉपर जब और ज्यादा कंसोलिडेट हो जाएगी, सब कुछ बढ़िया चलता रहेगा, क्योंकि अभी तो 2015 में ही नया कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया है, अभी तो 10 साल भी नहीं हुए। धीरे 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 जब नेपाल के लोगों को डेमोक्रेसी की आदत पड़ जाएगी तो हो सकता है कि दोनों देशों के बीच में रिलेशन और ज्यादा इंप्रूव हो जाए। ठीक है, तो ये जो चीजें हैं ना, इंडिया एंड इट्स नेबर्स, अलग अलग मैटर्स में कोऑपरेशन है, छोटी छोटी लड़ाइयां हैं, इसको कुछ ज्यादा इसमें समझने का नहीं है। श्रीलंका के साथ मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया, ठीक है। उन्नीस सौ सतासी के एक्सपीरियंस के बाद इंडियन गवर्नमेंट ने क्लियर कट कह दिया कि भैया तुम्हारे, तुम जानो, हम नहीं देख रहे। और इंडिया ने श्रीलंका के साथ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट भी साइन किया है, जिसके वजह से दोनों देशों के ट्रेड रिलेशन इंप्रूव हुए। आ, इंडिया ने श्रीलंका की बहुत हेल्प की है यार, अभी कोविड के टाइम, फिर अभी जब आपने देखा था श्रीलंका में जो क्राइसिस हुआ था, लोग प्रेसिडेंट के घर से उसका सोफा सेट ले लेके भाग रहे थे। इंडिया ने श्रीलंका की इकोनॉमी को रीबिल्ड करने के लिए बहुत हेल्प की है, बहुत पैसे दिए हैं, फाइन, बहुत ज्यादा पैसे दिए हैं।
भूटान के साथ इंडिया के रिलेशन अच्छे हैं और कोई मेजर कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ठीक है। The efforts made by Bhutanese monarch to weed out the guerrillas and militants from north eastern India have been helpful to India. Okay, तो इंडिया भी कई सारे बड़े-बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स जो भूटान में हो रहे हैं उसमें इन्वॉल्व है और भूटान की भी डेवलपमेंट में बहुत मदद करता है। मालदीव के साथ भी कहीं ना कहीं ठीक ठाक है रिलेशन। नाइनटीन एटी एट में जब कुछ तमिल मर्सनरीज श्रीलंका से उन्होंने मालदीव्स में अटैक किया था, तो उस समय इंडियन एयरफोर्स और नेवी ने मालदीव्स के रिक्वेस्ट पे हेल्प की थी, ठीक है। और इंडिया जो है वो मालदीव्स की इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, टूरिज्म में भी बहुत हेल्प करता है। सो, इंडिया की अगर मैं बात करूँ ना तो यार नॉर्मल सी बात है, साउथ एशिया के मैप में देखोगे तो इंडिया का बाकी देशों से मुकाबला है ही नहीं। इस वजह से बाकी देश थोड़े से इंडिया के चीजों को लेके, बेसिकली इंडिया के हर एक एक्शन को लेके सस्पिशियस रहते हैं कि कहीं इंडिया हमारे हमको दबा तो नहीं रहा। आप इमेजिन करो ना, अभी हम एक छोटा सा देश होते, हमारे बगल में कोई बड़ा सा देश होता, हमें भी लगता, तो यह स्वाभाविक सी बात है। इंडियन गवर्नमेंट को लगता है कि यार मेरे अड़ोसी पड़ोसी जो छोटे छोटे देश हैं वो मेरे बगल में रह के भी मुझे मतलब उतना सपोर्ट नहीं कर रहे, तो ये चीजें चल रही होती हैं। इंडिया को इन देशों में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी नहीं पसंद, क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है आतंकवाद का खतरा बढ़ जाता है। ओके, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, इनका भी ऐसा नहीं है कि कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ, इनके भी आपस में इश्यूज रहे हैं। और बांग्लादेश और नेपाल के भी हिमालयन रिवर वाटर्स को लेके इश्यूज रहे हैं। मेजर कॉन्फ्लिक्ट्स और डिफरेंसेस जो है वो इंडिया और बाकियों के बीच में ही है, क्योंकि कहीं ना कहीं भारत जो है वो लगभग सारे देशों के साथ उसकी बाउंड्री है और बड़ा भी है। ओके, अब आपको ये लग रहा होगा कि यार क्या ये लोग खाली बस लड़ ही रहे होते हैं, तो ऐसा नहीं है। इन दोनों ने कोऑपरेशन के लिए शार्क भी बनाया, ठीक है, South Asian Association for Regional Cooperation, कि भैया साउथ एशियन कंट्रीज एक साथ आएँगी जैसे ब्रिक्स है वैसे ही, लेकिन ये उतना चला नहीं क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की दोस्ती नहीं है भैया। फाइन, सो 1985 में ये शुरू हुआ था और इन देशों ने एक South Asia free trade agreement भी साइन किया था, फाइन, साफ्ता जिसे कहते हैं, जिससे कि पूरा हमारा जो साउथ एशियन रीजन है उसमें फ्री ट्रेड हो, बॉर्डर कंट्रोल हट जाए, मतलब एकदम बढ़िया से मूवमेंट होने लग जाए। आज देख लो ना, पाकिस्तान जो है वो आ, इंडियन चीजों को, इंडियन ट्रक्स को अपने अपनी टेरिटरी से मूव नहीं करने देता। इस तरीके की घटना है क्योंकि एक दूसरे के ऊपर ट्रस्ट नहीं है। फाइन, सो ये अग्रीमेंट 2004 में साइन हुआ था, 2006 में लागू हुआ और साफ्ता का मेन एम ही ये था कि भैया ट्रेड टैरिफ्स को जो है वो लोअर डाउन किया जाए। But some of our neighbour fears कि साफ्ता जो है वो कहीं ना कहीं इंडिया एक तरीका निकाल के लाया है जिससे कि वो अपने इतने बड़े मतलब उसका जो मार्केट है उसके थ्रू हमारे मार्केट्स में कब्जा करेगा, ठीक है? क्योंकि इंडिया तो भाई हर चीज प्रोड्यूस करता है, तो अपनी चीजें हमें बेचेगा। मतलब ट्रस्ट का इशू है। कोई चीज अगर अच्छे इंटेंशन से भी हो रही है ना, तो सामने वाला उसको गलत ले ले रहा है। सो, इंडिया को लगता है कि भाई रियल इकोनॉमिक बेनिफिट्स हैं अगर साफ्ता प्रॉपरली इंप्लीमेंट होगा तो। आप खुद सोचो ना यार, मतलब ये यहाँ पे इंडिया है, फिर यहाँ पे बाकी देश है, यहाँ श्रीलंका है, ठीक है। तो ये एरिया अगर यहाँ पे फ्री ट्रेड एरिया बन जाए कि भैया एक दूसरे से दूसरे दे, एक देश से दूसरे देश अगर सामान जाना हो तो किसी तरीके की कोई लफड़ेबाजी ना हो, एकदम इजीली काम हो जाए, तो इस एरिया में कितना डेवलपमेंट आएगा। अभी एक दूसरे से लड़ रहे होते हैं खाली कि नहीं तू मेरे देश नहीं आ सकता। इंडिया से पाकिस्तान जाना कितना मुश्किल है आज। इंडिया से आप दूसरे दुनिया के कोई भी देश चले जाओ, पाकिस्तान नहीं जा सकते, जबकि पाकिस्तान साला हमारा हिस्सा था यार। मतलब इमेजिन करो, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, ये सब ट्रस्ट डेफिसिट है, जिस वजह से ना कहीं ना कहीं उतना ज्यादा कोऑपरेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो फिर भी इंडिया पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो लड़ाइयां चलती रहीं, फिर बीच-बीच में कोशिश हुई कि भाई शांति बनाए रखी जाए, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी लिए गए ताकि वॉर की जो रिस्क है उसको खत्म किया जा सके। ओके, तो ये सब चीजें दोनों देशों के बीच में चलती रही। तो इसके साथ बच्चों हमारा ये जो चैप्टर है Contemporary South Asia का, वो हो जाता है समाप्त, ठीक है। What is South Asia, तो इसमें आपको बता दिया मैंने कौन-कौन से मेजर देश आते हैं। देन उसके बाद श्रीलंका में जो एथनिक कॉन्फ्लिक्ट और डेमोक्रेसी का इशू था, वो उसका मेजर जो इशू है सिन्हाला वाला, वो यहां मेंशन्ड है। इंडिया एंड इट्स नेबर्स, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट्स। उसी तरीके से पाकिस्तान में जो मैंने आपको बताया, नेपाल में जो मैंने आपको बताया, और बांग्लादेश वगैरह में जो मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहां पे मैंने मेजर तौर पे मेंशन कर दी हैं और डिटेल में तो हमने पढ़ ही लिया है। तो इससे आपका साउथ एशिया वाला चैप्टर हो जाता है समाप्त, ठीक है। माइंड मैप्स की हमारी सीरीज का मेन मकसद ही ये है कि मैं आपको आधे पौन घंटे में मेजर मेजर इस चैप्टर को रिवाइज करा दूं, रिविजिट करा दूं, ठीक है। तो आई होप कि हमारा ये ऑब्जेक्टिव सक्सेसफुली कंप्लीट हो पा रहा है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का हमारा सेशन, और अपना प्यार जरूर दीजिएगा। Good bye.